यूपी मंत्रिमंडल में एक बड़े फेरबदल की संभावना देखने को मिल रही है और यूपी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सरकार का हिस्सा हो सकते हैं। फिलहाल किस तरह के संकेत की जानकारी आप देना चाहेंगे, किस तरह का ताजा अपडेट?
बिल्कुल मनीषा, आपको बता दूँ कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में संगठन में जहाँ एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है, तो वही संभावना है कि योगी मंत्रिमंडल में भी एक बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से चुनाव समिति की बीजेपी की बैठक का दौर दिखाई दे रहा है, पहले जो है प्रदेश स्तर पर चुनाव समिति की बैठक हुई, इसके बाद अब जिला और मंडल स्तर पर जो है बैठक का दौर दिखाई दे रहा है और ऐसे में 15 नवंबर तक जो है जो बूथ लेवल के पदाधिकारी है उनका चुनाव होना है, जिसमें मंडल अध्यक्ष और जिला स्तरीय जो है बदलाव होगा। तो ये माना जा रहा है एक तरफ जहाँ संगठन में बड़ा बदलाव के संकेत दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष से लेके बूथ स्तर तक के जो है पदाधिकारियों को बदला जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में नतीजे आए हैं और जिस तरीके से एक बड़ा बदलाव संवैधानिक तरीके से जो है बीजेपी में बदलाव देखने को मिला है कि पहले सदस्यता अभियान चलाया गया, उसमें देखने को मिला है कि किस तरीके से सक्रिय जो पदाधिकारी हैं वो कितने सक्रिय हैं, ये देखने को मिला है। तमाम बड़ी संख्या में लोगों ने जो है अपने स्तर से जो है सदस्य बनाए हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं जो है एक बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष को लेकर भी कहीं ना कहीं पहले भी सवाल उठते रहे हैं, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष जो भूपेंद्र चौधरी है उन्होंने भी जो है बदलाव हो सकता है। वहाँ पर जो है दूसरे दो, दो ऐसे मंत्री हैं जिनकी जो दौड़ में आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनका जो है, जो है भार जो है कम हो सकता है। इसके साथ ही आपको बता दें कि योगी मंत्रिमंडल में भी कहीं ना कहीं एक बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि दो ऐसे विधायक थे, मंत्री थे जो सांसद बने हैं। जितिन प्रसाद जो है पीडब्ल्यूडी मंत्री थे जो सांसद बन चुके हैं। इसके साथ ही अनूप प्रधान की बात करें, वो भी जो है मंत्री थे, वो भी सांसद बन चुके हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं जो मंत्री के रिक्त पद खाली है उसको भरने का भरना है। इसके साथ ही जो विभाग खाली है उसको भी भरना है। यानी कि ये माना जाए एक तरफ जहाँ मनीषा संगठन में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, 15 नवंबर तक मंडल और जिला स्तर तक बदलाव होगा, चुनाव समिति की जो है शुरू हो जाएगी। इसके बाद एक नए साल में जो है बताया जा रहा है कि जहाँ संगठन में प्रदेश अध्यक्ष को लेकर एक बड़ा बदलाव हो सकता है, इसके साथ ही जो है मंत्रिमंडल में भी जो है बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा और कई नए चेहरे को भी योगी मंत्रिमंडल में जो है जो है स्थान मिल सकता है। जी
बिल्कुल लालचंद, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, अगर यूपी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सरकार का हिस्सा बनते हैं तो कौन सी जगह पर देख रहे हैं उन्हें, किस तरह से केंद्र में उन्हें जगह दी जा सकती है, किस तरह से वो केंद्र का हिस्सा बन सकते हैं?
देखिए मनीषा, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में भूपेंद्र चौधरी मंत्री थे, जिसके बाद उन्हें बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था और उन्होंने अपनी जिम्मेदारी यहाँ पर निभाते हुए दिखाई, संगठन को लगातार मजबूत करने का काम किया। लेकिन जिस तरीके से विधानसभा चुनाव हुआ उसमें एक बड़ी जीत उत्तर प्रदेश को हासिल हुई और दोबारा मुख्यमंत्री yogi adityanath यहाँ पर जो है कमान संभाली। इसके बाद लोकसभा चुनाव होता है, लोकसभा चुनाव में लेकिन जिस तरीके से बीजेपी की सीटें कम होती है उसके बाद एक बड़े बदलाव के संकेत दिखाई देते हैं, जिसके बाद अब चुनाव समिति की बैठक का दौर दिखाई दे रहा है बीजेपी, और ऐसे में तय किया जा रहा है कि कौन उत्तर प्रदेश की कमान संभाल सके, जो जो है उत्तर प्रदेश को संभाल सके, जिससे कि उसके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होगी। ऐसे में दो बड़े चेहरे जो मंत्री के हैं वो यहाँ पर चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। कौन होगा बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि जो भारी भरकम वाले विभाग वाले मंत्री है उनको जो है प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। इसके साथ ही एक जो बूथ स्तर से लेकर जो मंडल पर है, जिला स्तर का, उसमें भी एक बड़ा बदलाव मनीषा देखने को मिलेगा, क्योंकि लगातार चर्चाओं का दौर दिखाई दे रहा है, लगातार जो है चुनाव समिति की बैठक चल रही है, उसमें भी चर्चाएं की जा रही है और कौन सक्रिय ज्यादा सदस्य है वो भी यहाँ पर देखा जा रहा है।
हम्म।
बीजेपी एक संवैधानिक तरीके से कहीं ना कहीं जो है पदों का जो है चुनाव करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे। इसके साथ ही माना यह भी जा रहा है कि भूपेंद्र चौधरी जो प्रदेश अध्यक्ष है उनको एक बार फिर से योगी मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है और कई ऐसे विधायक हैं जो योगी मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं, नए चेहरे के तौर पर शामिल हो सकते हैं। और इसके साथ ही ये भी माना जा रहा है मनीषा की कई जो दो ऐसे मंत्री हैं जो भारी भरकम वाले हैं, जिनके पास बड़ा विभाग है, वो प्रदेश अध्यक्ष की दौड़ में आगे दिखाई दे रहे हैं। और ये भी माना जा रहा है कि वो ओबीसी चेहरे से हो सकते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो ओबीसी वोट बैंक है वो बड़ा वोट बैंक है, उसको साधने के लिए ही कहीं ना कहीं जो है ओबीसी चेहरे को प्रदेश अध्यक्ष के रूप में यहाँ पर लाया जा सकता है, क्योंकि भूपेंद्र चौधरी भी मुरादाबाद से आते हैं और ओबीसी चेहरे के रूप में देखे जाते हैं, जाट में देखे जाते हैं, उनको एक बड़ा चेहरे के तौर पर जो है प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था। लेकिन कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव में देखने को मिला है कि जिस तरीके से बीजेपी की सीटें कम हुई उसके बाद कहीं ना कहीं एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है और ये माना जा रहा है कि जल्दी ही जो है एक बड़ा बदलाव प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर देखने को मिलेगा। इसके साथ ही जो बूथ स्तर के पदाधिकारी उनको भी बदलाव किया जाएगा, यानी कि बीजेपी अपना जो कहा जा सकता है जो मजबूती है पार्टी की उसको बनाए रखने के लिए कहीं ना कहीं एक बड़ा बदलाव के संकेत देते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर उपचुनाव होना है, उसके बाद चुनाव के बाद ये माना जा रहा है कि जहां एक तरफ संगठन में बदलाव होगा तो वही मंत्रिमंडल में भी जो है बदलाव देखने को मिलेगा।
प्रदेश अध्यक्ष भी मंत्री बनाए जा सकते हैं, ये भी खुल के सामने आ रही है। इसके साथ ही कई नए चेहरे को भी मंत्री बनाया जा सकता है, ये भी बात निकल के सामने आ रही है। लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि वो कौन से ऐसे चेहरे होंगे जो योगी मंत्रिमंडल में शामिल होंगे और कौन बनेगा प्रदेश अध्यक्ष, ये भी देखने वाली बात होगी।
जी।
लेकिन हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश सरकार लगातार जो है उत्तर प्रदेश के विकास को लेकर, उत्तर प्रदेश को मजबूत करने को लेकर कहीं ना कहीं एक बड़े बदलाव के संकेत अब यहाँ पर देती हुई दिखाई दे रही है।
ठीक है।
जी।
ठीक है लालचंद, तो तमाम जानकारी को साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।